नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों H S S C C E T का रिज़ल्ट हुआ रद्द, पूरा का पूरा रिज़ल्ट दोबारा आएगा, सबकी दोबारा से डीवी और रेटिना की जांच होगी। तो इस चीज़ से रिलेटेड अभी अभी एक नई न्यूज़ आई है। क्या नई अपडेट है, क्या खबर है, क्या होने वाला है, यदि आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें और लास्ट तक ज़रूर देखें। और यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर करके जाना और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। और यदि हो सके तो इसको वीडियो का लिंक है वो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं क्या नई खबर आई है। तो न्यूज़ आप देख रहे हैं क्या है, देख लीजिए। सी टी पी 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 की वेरिफिकेशन पर टिका पैंसठ हज़ार युवाओं का भविष्य। ये तो एक चीज़ अलग है। आगे देखिए, तीन दशमलव पाँच सात लाख सी टी क्वालिफाई अभ्यर्थियों के डेटा की ऑडिट की जाएगी। यहाँ पे क्या देखो, दस्तावेजों की जांच होगी और रेटिना स्कैन होगा। सी टी पास करने वाले तीन दशमलव पाँच सात लाख युवाओं के डेटा का ऑडिट पंद्रह दिन बाद शुरू होगा और इसमें दस्तावेजों की जांच होगी। सबसे पहले रेटिना स्कैन किया जाएगा। इसमें गड़बड़ी मिलने पर अभ्यर्थी भर्ती प्रक्रिया से बाहर हो जाएगा। साथ ही इसके खिलाफ कार्रवाई भी की जाएगी। और hssc का मानना है कि कुछ युवाओं ने अलग अलग आईडी के जरिए सीईटी दिया है, तो इन सभी की जांच भी की जाएगी और यह जांच एक एजेंसी के जरिए की जाएगी और रिपोर्ट आने में महज चार से पाँच दिन का समय लगेगा। तो आप सभी को बता देता हूँ, दो चीज़ें हैं इसमें। एक तो जो पैंसठ हज़ार युवाएँ हैं, यु, युवा है जिनका ये लिखा रहा था प्रोविजनल, तो उनका क्या है कि पीपीपी के हिसाब से अभी जो है पंद्रह दिन के लिए पोर्टल ओपन किया जाएगा। मंडे तक बोला जा रहा है कि मंडे तक ये पोर्टल है वो ओपन कर देंगे। तो जो परिवार पहचान पत्र है उसके अकॉर्डिंग वो डाटा है वेरीफाई करके, तो उनका अगर सही पाया गया तो प्रोविजनल हटा दिया जाएगा और गलत पाया गया तो उनके नंबर हटा दिए जाएंगे। तो ये काम किया जाएगा। और दूसरी चीज़ क्या है, जो साढ़े तीन लाख युवा है जो पास हुए हैं सीईटी में, तो इनकी जो है दोबारा से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जाएगी और रेटिना की भी जांच की जाएगी। अगर उसमें भी कोई गड़बड़ मिलती है तो उनको सीधा बाहर ही कर दिया जाएगा, उनके अंक नहीं काटे जाएंगे, उनको सीधा बाहर किया जाएगा। तो ये चीज़ पंद्रह दिन बाद करेंगे, पंद्रह दिन पहले युवाओं को मौका देंगे कि अगर आपने कोई गड़बड़ी की है, कोई गलती की है तो उसको सही कर लीजिए। यदि आप सही नहीं करते हैं तो आपकी जांच कराएंगे एक एजेंसी के थ्रू और जो है उसके ऊपर एक्शन लिया जाएगा। तो आपकी इसके बारे में क्या राय है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। जो भी आपकी राय है आप ज़रूर बताएं। आपने वीडियो यहाँ तक देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।